मुख्य मंत्री योगी आदेतनाथ ने अपने दोदिवसिय गोरखपुर दौरे पर गोरखनात मंदिर में जनता दर्बार लगाया इस अफसर पर सीएम ने फर्यादियों की समस्या सुनकर उन्हें हर संभव मदद का आश्वासन दिया राजधानी के लखनोव स्थित पुलिस लाइन में डीजीपी ने पुलिस सप्ताहा का शुभारम किया जहाँ डीजीपी ओपी सिंग परेड की सुला मिली इस अफसर पर सड़सर पुलिस कर्मियों को भी सम्मानित किया गया डी जी पी ओम प्रकाश सिंग ने भारत बंद को लेकर काहा कि मेरट हापुड आगरा और गाजयवाद में अब इस्थिती नियंतर में हैं पुलिस ने इस मामले में कई ग्रफतारिया की हैं जिन पर सक्त कारिवाई की जाएगी साहरनपुर पहुँचे योग गुरु बाबरामदेव ने अपने दोरे के तीसरे दिन लोगों को योग सिखाया इस दोरान उन्होंने कहा कि 2019 का लोग सबाचुनाव बीजेपी के लिए काफी चुनोती पूण है वानटसी पहुँचे केंद्री मंत्री गिरराई सिंग ने कहा कि विपक्ष को कुछ भी बोलने का अधिकार नहीं है और मोदी राज में किसी के अधिकारों का कोई हनन नहीं होगा केशव प्रसाद मौर ने मायवती पर उतर प्रदेश में अराजकता फैलाने का आरूप लगाया है उन्होंने कहा कि मामला कोट में विचारधीन है उससे पहले इस तरह कि आंदोलन के क्या मतलब है बिजनौर पहुंचे रालोद मुखिया ने बीजेपी पर जम कर निशाना सादा है उन्होंने कहा कि बीजेपी ने अपने वादे पूरे नहीं किये है आगामी लोकसभा चुनाओं में बीजेपी को हराना ही विपक्षी दलों का मुखे मकसद है रालोद मुखिया अजिस सिंग ने कहा कि कैराना लोकसभा के उप्चुनाव लड़ने पर विचार किया जाएगा लेकिन बीजेपी से गड़बंदन किसी भी कीमत पर नहीं करूँगा मुरादबाद के डिलारी थनाक्षेत्र में बीजेपी के पूर्व विधायक प्रित्याशी और उनके बेटे ने इंस्पेक्टर को एक समाहरों में जम कर धमकाया बीजेपी नेता के बेटे ने इंस्पेक्टर सहित आला अधिकारियों की टोपी नीचे करने की धमकी दी SSP मनजिल सैनी ने बताया कि इस पूरे तांडव के पीछे योगेश वर्मा हिंसा के मुख्य साजिश करता है। उनके खिलाफ रासुका के तहत केस दर्ज किया जाएगा। जम्मु कश्मीर के पोशिया में आतंकी हमले में शहीद हुए निलेश सिंग का राज की सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया जाएगा। इस दोरान प्रभारी मंत्री ने सरकार की तरफ से 25 लाख रुपई का चेक भी दिया। मुक्यमंत्री योगी आदितनात के लखनो उस्तित आवाज के बाहर इंसाफ नहीं मिलने के कारण महिला ने कैरोसिन डालकर आतमदाहा की कोशिश की। इस दोरान महिला आग की चपिट में आकर बुरी तरहे से जुलच गई है जिसे इलाज के लिए इस्पताल में भरती कराया गया है। बागपत के चपरॉली विधानसबसीट से RLD के निशकासित विधायक सहिंद्र रमाला के खिलाफ पंचायत ने एक फर्मान जारी किया है। जिसकी मदद से आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है। और दूर खित में ले जाकर दुशकर्म की वारदात को अंजाम दिया। हापुड के गड़ मुक्तेश और क्षेत्र के गाउं दोताई में पिंजरे में तेंदुए को देखकर ग्रामीडों में अफरा तफरी मच गई। आननफानन में ग्रामीडों ने वन विभाग को सूच न दी। विभाग ने तेंदुए को पकड़ लिया और अपने साथ ले गए। ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब के स्री टीवी